आप सभी जानते ही हैं कि बीते दिनों ये खबर आई थी कि टीवी के जाने वाने आक्टर नमिक बॉल चल थी कसौटी में एंटर करेंगे लेकिन अब ऐसा कुछ नहीं होगा दरिसल पिछले दिनों ये खबर भी सामने आ चुकी है कि एकता कपूर ने अपने सुपर नाच्रल शो कवच टू के लिए भी नमिक का ओडिशन लिया था और नमिक उन्हें कसौटी से ज्यादा कवच के लिए बेटर चॉइस लगे और इसलिए अब उन्होंने नमिक को कवच के लिए फाइनल कर लिया है अब इस शो में जहां नमिक लीड रोल निभाएंगे तो वहीं कसौटी से उनका पता कट गया है ऐसे में जहां नमिक की एक्जिट से कसौटी के फैंस को जटका लग गया था जी हां खबरों की माने तो नमिक पॉल की जगे कसौटी जिंदगी क में अक्टर वरुन तुर्की की एंट्री हुई है जो अनुराग प्रेणा के बीच आगे दूरिया बढ़ाने का काम करेंगे दरसल स्पोट बॉइ की रिपोर्ट की माने तो वरुन को शो के लिए फाइनल किया जा चुका है हाला कि आपको बता दें कि जब इस बारे में जा किया गया तो उन्होंने इस सवाल पर थोड़ा घुमा कर जवाब दिया जबकि उन्होंने इस सवाल पर थोड़ा घुमा कर जवाब दिया जबकि उन्होंने इस सवाल पर थोड़ा घुमा कर जवाब दिया जबकि उन्होंने इस शो के लिए अप्रोच किया गया है वरुन क प्रोच के लिए प्रोच किया गया है और हो सकता है कि वो शो का हिस्सा बनी जाएं। लेकिन अगर बात करें वरुन की तो वरुन टीवी के कई पॉपलर शोज का हिस्सा रही है। और उन शोज की लिस्ट में कुबूल है सामदाम दंड भेद और उत्रन जैसे शोज शामिल है। अभी हाली में वरुन को ये रिष्टा क्या कहलाता है में भी देखा गया है। शोज में वरुन तरकी की रिष्व के तौर पर एंट्री हुई थी। इस शोज में भी वरुन ने नायर और कार्तिक के जिंदगी में भूचा अला दिया था। ऐसे में अब देखना होगा कि जब कुमॉलिका के एक्जिट के बाद वागई वरुन अगर इस शो में विलन के तौर पर आएंगे तो प्रेणा अनुराग के जिंदगी में फिर कौन सा नया तूफान आएगा। तो अब देखते हैं कि वरुन कैसे अनुराग प्रेणा के बीच आएंगे।